दोस्तों, आज की इस क्लास में CTET प्राथमिक स्तर के लिए पर्यावरण के प्रीवियस ईयर के पेपर को सॉल्व करेंगे। CTET प्राथमिक स्तर में पर्यावरण से 30 प्रश्न पूछा जाता है, तो आज की इस क्लास में कुल 30 प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न इस बार भी CTET एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप सभी के सामने है, कोई व्यक्ति 29 नवंबर 2019 को एक एक्सप्रेस ट्रेन में सूरत गुजरात से नागरकोइल केरल जाने के लिए बैठा। यह ट्रेन सूरत से उन्नीस बजकर पैंतालीस मिनट पर चली और 1 दिसंबर 2019 को ग्यारह पैंतालीस बजे नागरकोइल पहुंची। यदि सूरत से नागरकोइल के बीच ट्रेन मार्ग की दूरी 2120 किलोमीटर है तो इस यात्रा में ट्रेन की औसत चाल थी। इस टाइप के प्रश्न CTET एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं, तो आप लोग इस प्रश्न को ध्यान से देखिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पूछा गया है ट्रेन की औसत चाल थी। औसत चाल का सूत्र होता है कुल चली गई दूरी बटा लगा कुल समय। यहाँ पर कुल चली गई दूरी 2120 किलोमीटर दिया गया है, तो 2120 किलोमीटर लिखेंगे और इसमें हम समय से भाग कर देंगे। समय से इसमें भाग करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अभी आपको समय निकालना पड़ेगा, प्रश्न में समय दिया गया है, प्रश्न से आपको समय को निकालना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है 29 नवंबर को, 29 नवंबर को ट्रेन चलती है कितने बजे, उन्नीस बजकर पैंतालीस मिनट पर। यहाँ पर लिखेंगे उन्नीस पैंतालीस। उन्नीस पैंतालीस का मतलब क्या होता है, शाम को सात बजकर पैंतालीस मिनट पर। ठीक है, ट्रेन चलती है और एक दिसंबर को, एक दिसंबर को यह नागरकोइल पहुंचती है। कितने बजे, ग्यारह पैंतालीस यहाँ पर दिया गया है। ग्यारह पैंतालीस का मतलब सुबह के ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर यह नागरकोइल पहुंचती है। अब देखिए 29 नवंबर से 1 दिसंबर के बीच में अभी आपका एक दिन बच रहा है 30 नवंबर। 30 नवंबर को भी यहाँ पर लिखेंगे और देखेंगे अब 29 से लेकर के 30 और फिर 1 दिसंबर, इसके बीच में कुल कितना समय लग रहा है ट्रेन को पहुंचने में। तो यहाँ पर सबसे पहले 29 से 30 के बीच में देखेंगे, 29 को शाम को सात बजकर पैंतालीस मिनट पर चलती है उन्नीस पैंतालीस पर, और 30 को उन्नीस पैंतालीस पर देखेंगे कितना समय होता है। इसमें आप लोग देखेंगे 24 घंटे का समय लगता है। कितना लगता है, 24 घंटे का समय लगता है 29 नवंबर से 30 नवंबर के बीच में, शाम को सात पैंतालीस से सात पैंतालीस के बीच में। ठीक है, अब 30 नवंबर के बाद 1 दिसंबर का यहाँ पर देखेंगे, 1 दिसंबर का यहाँ पर देखेंगे 7:45 से, शाम को 7:45 से सुबह 1 दिसंबर को 11:45 तक कितना समय हो रहा है, इसमें आप जोड़ेंगे तो कुल 16 घंटे का समय लग रहा है। ठीक है, आप लोग जोड़ करके देखिए, कुल 16 घंटे का समय लग रहा है। अब दोनों को यहाँ पर जोड़ देंगे, 24 घंटे और 16 घंटे को जोड़ देंगे तो 40 घंटे यहाँ पर हो जाएगा। कुल समय 40 घंटे का लग रहा है। अब क्या करेंगे, इसी 40 से हम भाग कर देंगे। किसमें भाग करेंगे, कुल दूरी में। कुल दूरी 2120 किलोमीटर है, इसमें हम 40 घंटे से भाग करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार से भाग करेंगे, चार पंचे बीस हो गया, एक इक्कीस बारह, चार तिहाई बारह, तिरपन किलोमीटर आपका आंसर हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के प्रश्न दोस्तों ऐसे ही सॉल्व होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन अंतरराष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है? ऑप्शन आप सभी के सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी। कर्णम मल्लेश्वरी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कर्णम मल्लेश्वरी एक अंतरराष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर हैं। ये दोस्तों आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। कर्णम मल्लेश्वरी ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। आप लोग याद रखिएगा, प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। नीचे दिया गया कौन सा एक समूह जड़ों का है, आपको यह बताना है। ऑप्शन आप सभी के सामने है। देखिए दोस्तों, यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा गाजर चुकंदर मूली। गाजर चुकंदर मूली ये जड़ों का एक समूह है। यहां पर चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा, मूली, गाजर, चुकंदर, शकरकंद, शलजम ये सभी मूसला जड़ें हैं। जबकि दोस्तों हल्दी हो गया, आलू हो गया, अदरक हो गया, ये सभी तनों के रूपांतरण हैं, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ है जो पाया जाता है, कहां पर पाया जाता है? तो देखिए दोस्तों, यह ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। रेगिस्तानी ओक नाम का पेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी के सामने है, नीपेंथिस वह पौधा जो शिकार करता है के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में मेघालय में पाया जाता है। इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है।
यह केवल छोटे कीड़े मकोड़े को फंसाकर उनका शिकार कर सकता है। यह छोटे कीड़े मकोड़ों को खींचने के लिए मोहक आवाज निकालता है, जो इसमें फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते हैं। इनमें सही कथन कौन सा है आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, इसमें आपका सही कथन है यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में मेघालय में पाया जाता है। नीपेंथिस के बारे में यह कथन सही है। इसके साथ में इसका आकार घड़े जैसा होता है, यह भी सही है, और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है, यह भी आपका सही है। ठीक है, इसके बाद यह केवल छोटे कीड़े मकोड़ों को खाता है, यह आपका गलत है, और डी ऑप्शन भी आपका यहाँ पर गलत है। मोहक आवाज नहीं निकालता है, यहाँ पर केवल ए और बी आपका सही है, केवल ए और बी आपका सही है। ठीक है, नीपेंथिस दोस्तों एक शिकारी पौधा है जो कि चूहों, मेढकों, कीड़े मकोड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। यह दोस्तों ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है। ठीक है, इसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है और घड़े से दोस्तों खास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े मकोड़े आकर्षित होकर के घड़े में फंस जाते हैं और इसका शिकार बन जाते हैं। ठीक है, ये पौधे दोस्तों नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए कीड़े मकोड़ों का भक्षण करते हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर आपका ए और बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट तक अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी, वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात राज्य में स्थित है। उच्च ज्वर, तेज बुखार के साथ कपकपी, जिसका उपचार सिकोना पेड़ की छाल से किया जा सकता है, वह है, तो वह दोस्तों मलेरिया है। दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। मलेरिया के उपचार के लिए सिनकोना की छाल का प्रयोग किया जाता है। इसके छाल से दोस्तों मलेरिया की दवाई बनाई जाती है। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। ऐसे ही प्रश्न इस बार भी CTET एग्जाम में पूछे जाएंगे। किसी डॉक्टर का घर एक्स पर स्थित है, तो मान लेते हैं यहाँ पर एक्स पर किसी डॉक्टर का घर स्थित है, उसका अस्पताल वाई पर स्थित है। डॉक्टर के घर से अस्पताल जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः डॉक्टर पहले ए पर जाते हैं जो एक्स के ठीक पूर्व में 600 मीटर की दूरी पर है। तो यहाँ से पूर्व दिशा में 600 मीटर की दूरी पर चलते हैं। यक्ष के ठीक पूर्व में 600 मीटर की दूरी पर है। तो ए पर जाते हैं एक्स से 600 मीटर की दूरी पर। फिर वह बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में 450 मीटर की दूरी पर है। ए से दक्षिण दिशा में चलेंगे 450 मीटर। इसके बाद फिर वह सी पर जाते हैं जो बी के ठीक पश्चिम में 120 मीटर की दूरी पर है। तो यहाँ पर चलेंगे 120 मीटर पश्चिम दिशा में, यहाँ से ये बी से चलेंगे सी पर, यहाँ पर सी लिखेंगे, 120 मीटर यहाँ पर चलेंगे। अंत में वह वाई पर अपने अस्पताल पहुंचते हैं जो सी के ठीक उत्तर में 90 मीटर की दूरी पर है। तो सी से ठीक उत्तर में 90 मीटर की दूरी पर चलते हैं और वाई पर पहुंचते हैं। ठीक है, वाई अस्पताल है। अब यहाँ पर पूछा गया है अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की सही दिशा क्या है। तो यहाँ से डॉक्टर के घर की सही दिशा आप लोग देखेंगे तो उत्तर पश्चिम यहाँ पर दिशा दिख रहा है। कौन सा दिशा है? उत्तर पश्चिम है। तो उत्तर पश्चिम आपका दूसरा ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, उत्तर पश्चिम। तो इस टाइप के प्रश्न ऐसे ही सॉल्व होते हैं। चेराओ नाच कहाँ के लोग करते हैं? ऑप्शन आप सभी के सामने है, आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, चेराओ नाच मिजोरम के लोग करते हैं। दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा मिजोरम। तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन कौन से हैं? तो देखिए दोस्तों, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक हैं। यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक हैं। एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य नहीं होना चाहिए? विशेषतः प्राकृतिक प्राकृतिक पर्यावरण के प्रति बच्चे की जिज्ञासा एवं सृजनात्मकता को बढ़ावा देना, अवलोकन, वर्गीकरण और निष्कर्ष निकालने आदि प्रक्रियाओं के माध्यम से बुनियादी संज्ञानात्मक और गत्यात्मक कौशल प्राप्त करने के लिए खोजबीन से जुड़ी और हाथों से करने वाली करने वाले कार्यों में बच्चों को संलग्न करना, प्राकृतिक, सांस्कृतिक व सामाजिक पर्यावरण के बीच संबंधों को पहचानने व समझने में बच्चों को प्रशिक्षित करना, पर्यावरणीय समझ के द्वारा बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशलों का विकास। तो यहाँ पर सटीक संख्यात्मक कौशलों का विकास यह दोस्तों उद्देश्य नहीं होना चाहिए।
अन्य तीनों यहाँ पर सही है। एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन शिक्षण का उद्देश्य क्या नहीं होना चाहिए? पर्यावरणीय समझ के द्वारा बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशलों का विकास करना यह उद्देश्य नहीं होना चाहिए। यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। पर्यावरणीय समझ के द्वारा बच्चों में सटीक संख्यात्मक कौशलों का विकास करना यह गलत है, ठीक है, और यही आपको बताना था। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं तीन से पांच के लिए एक विषय क्षेत्र है जो संकलित करता है विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को, पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को, पर्यावरण शिक्षा और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को। पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को। दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा पर्यावरण अध्ययन कक्षाओं तीन से पांच के लिए एक विषय क्षेत्र है जो संकलित करता है पर्यावरण शिक्षा, सामाजिक अध्ययन और विज्ञान की अवधारणाओं और मुद्दों को। दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सही है? पर्यावरण अध्ययन एक विषय है जो एक से पांच तक की कक्षाओं में पढ़ाया जाता है। एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। दो, तीन और चार की कक्षाओं के लिए पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दों को भाषा और गणित के माध्यम से पढ़ाया जाता है। एक से दो तक की कक्षाओं के लिए पर्यावरण अध्ययन से जुड़े मुद्दे विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के द्वारा पढ़ाए जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एक से दो की कक्षाओं के लिए, एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। एक से दो की कक्षाओं के लिए भाषा और गणित के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन पढ़ाया जाता है। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा पर्याप्त समय दिया जाता है, यह इंगित करता है कि पर्यावरण अध्ययन याद करके सीखा जाता है, पर्यावरण अध्ययन सूचनाओं के द्वारा सीखा जाता है, पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षक केंद्रित है। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा पर्यावरण अध्ययन बाल केंद्रित है।
निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उप प्रकरण है? ऑप्शन है परिवार और मित्र, भोजन, जानवर, हम चीजें कैसे बनाते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा जानवर। तीसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा जानवर पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सुझावित प्रकरणों का उप प्रकरण है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपसी संबंध, काम और खेल, जानवर और पौधे, ये चार परिवार और मित्र की उप थीम है। और भोजन, यहाँ पर जो लिखा गया है भोजन और साथ में पानी और आवास, परिवार और मित्र, हम चीजें कैसे बनाते हैं, ये पर्यावरण अध्ययन की थीम है। यहाँ पर तीसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है? ऑप्शन है विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना, पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाओं से संबंधित महत्वपूर्ण सूचनाओं को बच्चों को देने के लिए प्रेरित करना, पर्यावरण अध्ययन के छह प्रकरणों का रेखीय आयोजन करना, केवल पाठ्य पुस्तकों पर आश्रित रहना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के लिए वांछनीय गतिविधि है विभिन्न कक्षाओं के बहुसांस्कृतिक क्षेत्रों को संबोधित करना। पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के द्वारा ज्ञान की रचना में महत्वपूर्ण है? ऑप्शन है बच्चों का सक्रिय भाग लेना, बच्चों के समुदाय के सदस्य, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तकें, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तक में दी गई व्याख्या और परिभाषा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों का सक्रिय भाग लेना, बच्चों के समुदाय के सदस्य, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तकें। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तक में दी गई व्याख्या और परिभाषा यह दोस्तों महत्वपूर्ण नहीं है। यहाँ पर ए बी सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पहला ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए बी और सी। नेक्स्ट है, बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। ऑप्शन है वृत्तांत। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। कहानियां, शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं की प्रभावशाली व्याख्या और शिक्षक के द्वारा अवधारणाओं का प्रभावशाली प्रदर्शन और व्याख्या। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा वृत्तांत और कहानियां। यहाँ पर केवल ए और बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बच्चों को पर्यावरण अध्ययन सीखने में वृत्तांत एवं किस्से कहानियों के माध्यम से प्रभावशाली तरीके से जोड़ा जा सकता है। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन और उनका चित्र बनाने को प्रेरित करने का उद्देश्य क्या है? बच्चों में सृजनात्मकता का विकास करना, बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना, बच्चों में सौंदर्यगत संवेदना का विकास करना। तो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों में सृजनात्मकता का विकास करना और साथ में बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना और बच्चों में सौंदर्यगत संवेदना का विकास करना। यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, बी और सी। ए, बी और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पर्यावरण अध्ययन में शिल्पकला और चित्रकला को समूह में करके सीखने पर बल दिया जाता है, क्योंकि कक्षा की अनुशासनहीनता को रोकने के लिए समूह में सीखना शिक्षकों के लिए एक आसान और बहुत प्रभावशाली युक्ति है, या समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है, या समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक अंतःक्रिया को बेहतर करता है, या समूह में सीखना पर्यावरण अध्ययन के पाठ्यक्रम को समय पर पूरा करने में सहायता करता है। तो समय पर पूरा करने में सहायता करता है, यह आपका गलत है। और शिक्षकों के लिए एक आसान और बहुत प्रभावशाली युक्ति है, यह भी आपका गलत है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा समूह में सीखना सहपाठी द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है और समूह में सीखना कक्षा में सामाजिक अंतःक्रिया को बेहतर करता है। यहाँ पर बी और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, केवल बी और सी। निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन है? परिवार के सदस्य, समुदाय के सदस्य, समाचार पत्र, कक्षा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा परिवार के सदस्य, समुदाय के सदस्य और समाचार पत्र। ये तीनों दोस्तों पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन है। यहाँ पर तीसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा ए, बी और सी। यहाँ पर ए, बी और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित सीखने के कौन से सिद्धांत का पर्यावरण अध्ययन में अनुसरण होता है? वैश्विक से स्थानीय, अमूर्त से मूर्त, अज्ञात से ज्ञात, ज्ञात से अज्ञात। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ज्ञात से अज्ञात। चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। पर्यावरण अध्ययन में ज्ञात से अज्ञात सूत्र का अनुसरण करना चाहिए या पर्यावरण अध्ययन में ज्ञात से अज्ञात शिक्षण सूत्र का अनुसरण करना चाहिए। यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है? पोर्टफोलियो, क्रम निर्धारण मापनी, वर्णन अभिलेख, वार्षिक उपलब्धि परीक्षण। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा वार्षिक उपलब्धि परीक्षण। या दोस्तों पर्यावरण अध्ययन में सीखने का रचनात्मक आकलन का साधन नहीं है। चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। निम्नलिखित में से किसको पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए? बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकना। कक्षा पाँच से कक्षा पाँच के ईवीएस पाठ्य पुस्तक में प्रत्येक पाठ के अंत में दिए गए आज हमने क्या सीखा पर चर्चा, आकलन के संकेतकों का उपयोग, बच्चों के सीखने के गुणात्मक आकलन। तो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकना। बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकना पर्यावरण अध्ययन में बच्चों के आकलन में दूर करना चाहिए, बच्चों के उत्तरों को सही या गलत में आंकना। पहला ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है। एक कक्षा पांच की शिक्षक, एक कक्षा पांच की शिक्षक एक क्रियाकलाप का संचालन करती हैं जिसमें वह कक्षा के बच्चों से फर्श पर चीनी के कुछ दाने डालने को कहती हैं और उनको चींटियों के आने का इंतजार करने को कहती हैं। बच्चों को इस क्रियाकलाप से अर्थपूर्ण सीखने को मिल सकता है यदि शिक्षक बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन करने को प्रेरित करती है, बच्चों को अपने अनुभव साझा करने को प्रेरित करती है, बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन, अनुभव साझा और उस पर चर्चा करने को प्रेरित करती है, बच्चों को क्रियाकलाप से संबंधित प्रश्नों को घर से करने को प्रेरित करती है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन, अनुभव साझा और उस पर चर्चा करने को प्रेरित करती है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों को क्रियाकलाप का अवलोकन, अनुभव साझा और उस पर चर्चा करने को प्रेरित करती है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। नीचे दी गई सूची पर विचार कीजिए। कछुआ, घड़ियाल, कौवा, बतख, मछली। इस सूची में से निम्न में से कौन सा दूसरों से भिन्न है? ऑप्शन आप सभी के सामने दिया गया है।
मछली, कौवा, घड़ियाल, कछुआ। आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कौवा। दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा कौवा अन्य जंतुओं से भिन्न है। क्यों? क्योंकि कौवा आकाश में उड़ने वाला एक पक्षी है, जबकि कछुआ, घड़ियाल, बतख, मछली ये सभी जलीय जीव हैं और ये पानी में रहते हैं। तो दूसरा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। कॉलम एक और कॉलम दो यहाँ पर दिया गया है, दोनों का मिलान करना है। शहर या राज्य यहाँ पर दिया गया है और अत्यधिक पसंद का भोजन यहाँ पर दिया गया है। हांगकांग, हांगकांग में दोस्तों पकाया हुआ सांप खाना पसंद करते हैं, इसलिए इसे पांचवें से मिला देंगे। केरल के लोग किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका खाना पसंद करते हैं, इसे आप पहले से मिला देंगे। कश्मीर के लोग सरसों के तेल में बनी मछली खाना पसंद करते हैं। गोवा के लोग नारियल के तेल में बनी समुद्र की मछली खाना पसंद करते हैं। तो आप लोग यहाँ पर अच्छे से मिला लीजिए। हांगकांग पकाया हुआ सांप, केरल किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका और कश्मीर सरसों के तेल में बनी मछली, गोवा नारियल के तेल में बनी समुद्र की मछली। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए पक्षियों की कौन सी प्रजाति झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मैना। मैना झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है। यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। घरों के नीचे दिए गए विवरणों पर विचार कीजिए। राजस्थान में गांव के लोग मिट्टी के घरों, जिनकी छतें कटीली झाड़ियों की होती हैं, में रहते हैं। मनाली में घर बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं। लेह में पत्थर के दो मंजिले घर बनाए जाते हैं। नीचे की मंजिल पर जरूरत का सामान और जानवरों को रखते हैं। इनमें सही कथन है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर सही कथन है, राजस्थान में गांव के लोग मिट्टी के घरों जिनकी छतें कटीली झाड़ियों की होती हैं में रहते हैं, यह आपका सही है। और लेह में पत्थर के दो मंजिले घर बनाए जाते हैं। नीचे की मंजिल पर जरूरत का सामान और जानवरों को रखते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर गलत है। मनाली में घर बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं, यह दोस्तों गलत है। देखिए दोस्तों, असम में बारिश ज़्यादा होती है, इसलिए असम में घर 10 से 12 फुट की ऊंचाई पर मजबूत बांस के खंभों पर बनाए जाते हैं। इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर ए और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। हाथी बहुत कम आराम करते हैं, यह एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोते हैं। एक बड़ा हाथी एक दिन में 200 केजी से अधिक पत्तियाँ और झाड़ियाँ खा लेता है। इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है, इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है। किसी हाथियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हथनी ही सभी फैसले लेती है। इनमें सही कथन कौन सा है, आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है, इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है। और किसी हाथियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हथनी ही सभी फैसले लेती है, यह भी आपका सही है। और हाथी बहुत कम आराम करते हैं, यह एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोते हैं। तो यहाँ पर सी, डी और ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिए दोस्तों, एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 केजी, यहाँ पर 200 केजी लिखा गया है, गलत हो जाएगा, 100 केजी से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है। और हाथी बहुत कम आराम करता है, यह एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। हाथी को पानी और कीचड़ से खेलना बहुत भाता है और इससे उसके शरीर को ठंडक मिलती है। और हाथियों के झुंड में दोस्तों सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड का नेतृत्व करती है और सभी फैसले लेती है। तो हाथियों के विषय में ये सभी तथ्य आप लोग याद रखिएगा। तो ठीक है दोस्तों, इस क्लास को अब यहीं पर समाप्त करते हैं। आप लोग कमेंट करके बताइए तीस प्रश्नों में आपका कितना स्कोर सही हुआ है। ऐसे ही प्रश्न CTET एग्जाम में पूछे जाते हैं। उम्मीद है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।